Hello friends, good morning. Today our topic is partnership. Partnership में कर रहे हैं admission of a partner. यहाँ पे अपन कर रहे हैं at the time of admission how to calculate the goodwill, valuation of goodwill कैसे करेंगे और उसका पार्टनर्स में क्या accounting ट्रीटमेंट किया जाएगा। ध्यान से देखें, कुछ अपन स्पेशल टाइप के क्वेश्चंस कर रहे हैं, इसलिए आप इस वीडियो को ध्यान से देखें, अंत तक देखें। हमारे इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें। यस, अपन कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 35। ये कह रहा है A and B are the partner sharing the profit and loss in the ratio of two is to one. They admitted C as a partner for 1/5 share. C brings 5 lakh as his capital and his share of goodwill in cash. C brings 5 lakh as his capital and his share of goodwill in cash. मतलब 5 लाख रुपए तो कैपिटल के ला रहा है और goodwill का पैसा अलग से ला रहा है। For this purpose the goodwill of the firm is to be calculated at 3 years purchase of average profit of total of last 4 years. 4 साल का एवरेज लेना है अपने को और 3 इयर्स परचेज करना है अपने को। The profit for the last 4 years was 16, 17, 18 and 19. On 1st of October 16, the firm had purchased a computer 60,000 and it was debited to the stationery expenses. Depreciation is to be charged on the computer 20% on diminishing balance method. The closing stock on 31st March 17 and 18 were overvalued by 20,000 and 30,000 respectively. Closing stock का overvaluation 2 साल में किया हुआ है। To cover the operating cost, annual charges 10,000 should be made for the purpose of valuation of goodwill. Pass the necessary entries at the admission of C. C के एडमिशन पे क्या-क्या एडजस्टमेंट एंट्री करनी है। जब भी एडमिशन होता है तो पहले अपन पैसे लाने की एंट्री करते हैं और फिर goodwill को डिस्ट्रीब्यूट करने की एंट्री करते हैं। लेकिन यहाँ पे अपने को goodwill का वैल्यूएशन करना पड़ेगा पहले। तो सबसे पहले अपन वर्किंग नोट में goodwill का वैल्यूएशन करते हैं। क्या कह रहा है, 16, 17, 18, 19। यस, 2016, 2017, ये ईयर एंडिंग की डेट लिख रहा हूँ मैं, 2018 एंड 2019, चार ही है ना, 16, 17, 18, 19। ईयर एंडिंग की प्रॉफिट है 160, 140, 1,60,000, 1,40,000, 250, 240, 2,50,000 एंड 2,40,000। ये तो प्रॉफिट हो गया आपके पास में। अब प्रॉफिट को जब भी goodwill का वेरिएशन करते हैं, प्रॉफिट को नॉर्मलाइज करना होता है। अब इसमें जो एक्सेप्शन आइटम है उनका अपन एडजस्टमेंट कर लेते हैं। 2015-16 में करा after charging 25,440 on sale of profit plant, after charging loss, loss हुआ है अपने को 25,000 का, 25,440 का लॉस हुआ है, एबनॉर्मल लॉस है तो इसको ऐड कर देते हैं 25,440।
एबनॉर्मल लॉस किस साल हुआ है ये? सोलह में हुआ पच्चीस हज़ार चार सौ चालीस, पच्चीस हज़ार चार सौ चालीस का लॉस अपन ऐड कर दिया। फिर कह रहा है सत्रह में after charging voluntary retirement compensation पचास हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये का आपने voluntary retirement expenses income and expenditure में लिख दिया, सॉरी पी एंड एल में आपने नोट कर दिए, ये भी एक्सेप्शनल आइटम है, इसको भी ऐड कर देंगे। कब का है ये? सेवनटीन का, तो पचास हज़ार रुपये वी आर एस एक्सपेंसेस, ये पचास हज़ार रुपये यहाँ पे ऐड कर देंगे, ये भी ऐड हो जाएगा, ये प्लस ये भी प्लस। अब आगे क्या कह रहा है अपने को, सत्रह अठारह, अठारह उन्नीस का कोई एक्सेप्शन नहीं है। अब उसके बाद में on first October sixteen the firm had purchase a computer sixty thousand and it was debited to the stationery expenses. Depreciation is to be charge on computer twenty percent on diminishing balance method. साठ हज़ार रुपये का आपने कंप्यूटर परचेज किया, it was debited to stationery expenses. साठ हज़ार रुपये आपने कंप्यूटर परचेज किया, लेकिन आपको स्टेशनरी में डेबिट कर दिया। स्टेशनरी में डेबिट करने से क्या हुआ कि प्रॉफिट कम हो गया। स्टेशनरी एक्सपेंसेस थे, एक्सपेंसेस ज़्यादा होने का मतलब हो गया प्रॉफिट कम हो गया। तो प्रॉफिट में एक बार तो बढ़ाएंगे अपन कंप्यूटर परचेज। किस साल का है ये? फर्स्ट अक्टूबर सिक्सटीन, तो इकतीस मार्च सत्रह का, तो प्लस साठ हज़ार। ईयर एंडिंग की बात कर रहे हैं, फर्स्ट अक्टूबर को परचेज किया था लेकिन ईयर एंडिंग होगा थर्टी फर्स्ट मार्च सेवनटीन, उसमें आपने साठ हज़ार रुपये बढ़ा दिए, प्रॉफिट बढ़ जाएगा इससे। अब डेप्रिसिएशन की बात आई, क्योंकि आपने इसको एसेट्स में काउंट नहीं किया था इसलिए इस साल डेप्रिसिएशन भी चार्ज नहीं हुआ। अब आपको इस पर डेप्रिसिएशन चार्ज करना पड़ेगा, डेप्रिसिएशन ऑन कंप्यूटर। साठ हज़ार पे आपने परचेज कब किया था? एक अक्टूबर को। एक अक्टूबर से इकतीस मार्च, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, छः महीने का डेप्रिसिएशन। छः महीने का बीस परसेंट से डेप्रिसिएशन आएगा साठ हज़ार के ऊपर, दस परसेंट छः हज़ार रुपये। अब डेप्रिसिएशन माइनस करेंगे छः हज़ार रुपये। अब ये कह रहा है कि डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड के ऊपर है, तो अगले साल भी आपको डेप्रिसिएशन चार्ज करना पड़ेगा। अगले साल डेप्रिसिएशन किस पे होगा? डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड है, रिटर्न डाउन वैल्यू। अगले साल कितनी वैल्यू होगी? साठ हज़ार माइनस छः हज़ार, फिफ्टी फोर थाउजेंड, ट्वेंटी परसेंट है, ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड, तो अगले साल होगा आपके पास में टेन थाउजेंड एट हंड्रेड। फिर अगले साल भी होगा चार्ज। अगले साल क्या करेंगे? Fifty four thousand minus ten thousand eight hundred, fifty four में से दस के तो चौवालीस, चौवालीस मतलब तैंतालीस हज़ार दो सौ इंटू ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड, तो ये होगा आपके पास में, अ, चार हज़ार तीन सौ बीस, आठ हज़ार छः सौ, चालीस, ये भी माइनस हो जाएगा। बीस दूना चालीस, आठ हज़ार छः सौ चालीस, ये भी माइनस हो जाएगा। ये कैलकुलेशन है सिर्फ, क्योंकि डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड के ऊपर है। इस साल आपने चार्ज किया, अगले साल भी चार्ज करना पड़ेगा रिटर्न डाउन वैल्यू पे, और उसके अगले साल भी रिटर्न डाउन वैल्यू पे चार्ज करना पड़ेगा। रिटर्न डाउन वैल्यू कैसे कैलकुलेट की? पहले साल तो साठ हज़ार ओरिजिनल कॉस्ट पे करेंगे कैलकुलेट, अगले साल sixty thousand minus six thousand, fifty four thousand में किया चार्ज, फिर अगले साल fifty four thousand minus ten thousand eight hundred, forty three two double zero पे चार्ज किया अपने डेप्रिसिएशन। तो इस तरह से अपन लास्ट तक डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करेंगे अपन। यस, आगे कह रहा है आपके पास में डेप्रिसिएशन हो गया। Closing stock, closing stock ending thirty first March seventeen and eighteen over valued twenty thousand and thirty thousand. अपन एक एक का करते हैं। थर्टी फर्स्ट मार्च सेवनटीन को क्लोजिंग स्टॉक ओवर वैल्यूड हुआ। जिस साल क्लोजिंग स्टॉक ओवर वैल्यूड होता है उस साल प्रॉफिट ज़्यादा होता है, अननेसेसरी ज़्यादा प्रॉफिट दिखाते हैं उस साल। तो बीस हज़ार रुपये का क्लोजिंग स्टॉक है, इसका मतलब बीस हज़ार का प्रॉफिट ज़्यादा दिखा दिया। सत्रह, इकतीस मार्च सत्रह, यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक ओवर वैल्यूड बीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट ज़्यादा दिखा दिया तो माइनस ट्वेंटी थाउजेंड। इस साल प्रॉफिट ज़्यादा दिखा दिया इसलिए आप इसको लेस करेंगे तो अगले साल ऐड करेंगे प्लस ट्वेंटी थाउजेंड। ये हो गया इकतीस मार्च सत्रह का क्लोजिंग स्टॉक ओवर वैल्यूड कर दिया, क्लोजिंग स्टॉक ओवर वैल्यूड कर दिया तो इसका मतलब ये हो गया आपका कि प्रॉफिट ज़्यादा हो गया तो आपने इसको कम कर दिया और अगले साल बढ़ा दिया। अब दूसरा आता है आपके पास में, दूसरे में क्या कह रहा है ये, दूसरे में कह रहा है कि तीस हज़ार रुपये का आपने, दूसरे में कह रहा है तीस हज़ार रुपये, अट्ठारह, इकतीस मार्च अट्ठारह को आपने तीस हज़ार रुपये का हो गया, इकतीस मार्च को तीस हज़ार रुपये से आपने क्लोजिंग स्टॉक बढ़ा दिया तो यहाँ पे थर्टी थाउजेंड माइनस करेंगे और अगले साल प्लस करेंगे थर्टी थाउजेंड। जिस साल क्लोजिंग स्टॉक ज़्यादा होता है उस साल प्रॉफिट बढ़ा दिया जाता है अननेसेसरी प्रॉफिट, और अगले साल उसका रिवर्स कर देते हैं अपन। ये डिटेल मैंने क्या लॉजिक था इसका मैंने goodwill वाले चैप्टर में आपको एक एग्जांपल करवाया था, उसमें डिटेल में बताई थी आपको। यस, अब अगले साल क्या कह रहा है, the to cover the operating cost annual charges ten thousand should be, should be made for the purpose of valuation of goodwill. हर साल आपको दस हज़ार रुपये annual charges operating cost, operating cost ये अपने रिकॉर्ड नहीं की थी, अब आपको रिकॉर्ड करनी है। Ten thousand minus ten thousand minus ten thousand and minus ten thousand, ये हो गया। अब अपन इनका प्रॉफिट कैलकुलेट कर लेते हैं, नेट क्या आएगा आपके पास में, चार सौ चालीस, दो लाख पंद्रह हज़ार। अब क्या कह रहा है अपने को ये दो लाख पंद्रह, for this purchase goodwill of the firm is to be calculated 3 years purchase of average profit, 3 years purchase into 3। तो goodwill क्या है ये आपके पास में 2,15,000 इंटू 3, तो ये आएगी पंद्रह तीन पैंतालीस, सिक्स फोर्टी फाइव, पंद्रह तीन पैंतालीस, तीन दो छः। अब इसमें आने वाले partner का शेयर कैलकुलेट करेंगे। 1 upon fifth, they admitted C 1 upon fifth, C का share, C share 645 into 1 upon five, तो बारह पंजे साठ, बारह पंजे साठ, चार नौ, वन लाख ट्वेंटी नाइन थाउजेंड, ये goodwill का शेयर हो गया। अब अपने को जर्नल एंट्री करनी पड़ेगी। ये कैपिटल के ला रहा है 5 लाख रुपए, C brings 5 lakh capital and his share of goodwill in cash. तो करेंगे एंट्री करेंगे cash account D R to C capital, C capital to premium for goodwill. Capital आ रहा 5 लाख रुपए और goodwill का ला रहा 129, 6,29,000 ये पैसे लेके आएगा। अब goodwill को डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, प्रीमियम फॉर goodwill टू, दो partner कौन कौन से थे इसमें, A and B, to A capital and to B capital. Sacrifice ratio, अब sacrifice ratio कैलकुलेट करेंगे, क्या कह रहा है, A B are the partners, two to one, they admitted C one fifth share, C brings goodwill and the goodwill of the firm was valued. ये कुछ भी नहीं कह रहा है अपने को कि नया रेशियो क्या रहेगा, तो जो उनका पुराना रेशियो रहता है वो ही sacrifice ratio हो जाता है। जब रिमेनिंग partner के profit sharing के बारे में कुछ भी नहीं कहता है तो जो उनका पुराना रेशियो रहेगा वो ही सेक्रीफाइसिंग ratio रह जाएगा। तो टू इस टू वन में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे इनको, two is to one, one twenty nine, तीन चार तीन बारह, तीन तिरका नौ, चार तीन बारह, forty three, yes, eighty six, one twenty nine. इस तरह से अपन ने इसका goodwill का एडजस्टमेंट करेंगे अपन। तो इस तरह से इस क्वेश्चन में अपन ने पहले तो goodwill का वैल्यूएशन किया, जिसमें डिफरेंट टाइप के एडजस्टमेंट किए थे अपन ने, सभी तरह के एडजस्टमेंट किए थे, और फिर goodwill का वैल्यूएशन किया, फिर नए partner का शेयर कैलकुलेट करके, और फिर अपन ने कैपिटल के और goodwill आने के एडजस्टमेंट किए और goodwill का पैसा sacrifice ratio में डिस्ट्रीब्यूट किया। इस तरह से अपन ने इसको क्वेश्चंस को किया है।
यस, अपन कर रहे हैं अब क्वेश्चन नंबर 39। क्या कह रहा है अपने को? A B are the partner sharing the profit three to two. On 1st April 18, they admit C as a new partner for 1/4 share. C acquires 1/5 from 1/5 of his share from A. The good, goodwill on C's admission is to be valued on the basis of capitalization of average profit of last 5 years. Profit were 14, 15, 16, 17 and 18. On 1st April 18, the firm had the assets 7 lakh and external liabilities was two lakh twenty thousand. The normal rate of return on capital is 12%. C brings one lakh twenty-five thousand for his capital but unable to bring his share of the goodwill in cash. You are required to calculate the C's share of the goodwill, pass the necessary journal entries and calculate the new profit sharing ratio. Yes. तो इसमें अपन सबसे पहले अपने को goodwill का कैलकुलेशन करना पड़ेगा, फिर अपन सेक्रीफाइसिंग रेशियो कैलकुलेट करेंगे और उसके बाद में journal entries करेंगे अपन। यस, तो अपन सबसे पहले goodwill का कैलकुलेशन करते हैं। Goodwill on valued on the basis of capitalization of average profit. Method क्या दिया इसने? Capitalization of average profit. Last 5 years average profit कितना होगा पिछले 5 साल का, 14, 15, 16, 17, 18, 2014, 2015, 2016, 2017 and 2018। Yes, profit दिया वन ट्वेंटी, पचास हज़ार, one twenty, loss sixty thousand, loss one lakh और प्रॉफिट वन नाइन्टी। ये तो प्रॉफिट हो गया आपके पास में। अब क्या क्या एडजस्टमेंट होते हैं इसमें वो देखते हैं। क्या कह रहा है इसमें, ये कह रहा है 2015 में profit one lakh twenty thousand including gain forty thousand sale of fix assets. चालीस हज़ार रुपये का एबनॉर्मल प्रॉफिट है, गेन चालीस हज़ार का कब है 15 में, तो माइनस फोर्टी थाउजेंड। एसेट्स बेचने में जो प्रॉफिट हुआ उसको अपन ने लेस कर दिया। 16 में कह रहा है लॉस सिक्सटी थाउजेंड है, after charging loss by fire fifty thousand, पचास हज़ार का loss by fire abnormal loss है, पचास हज़ार का, अ, after charging loss by fire fifty thousand, loss जो होता है एबनॉर्मल लॉस उसको ऐड कर देते हैं पचास हज़ार। फिर अगले 17 में कहता है after charging voluntary retirement compensation one lakh fifty thousand V R S, one lakh fifty thousand abnormal loss होता है उसको भी ऐड कर देते हैं अपन। एबनॉर्मल एक्सपेंसेज है उसकी वजह से प्रॉफिट कम हो जाता है इसलिए उसको वापस बढ़ा दिया अपन ने। फिर कह रहा है 19 में कुछ नहीं कह रहा है अपने को, ऑन फर्स्ट अप्रैल, ठीक है, बस इसके बेसिस पे अपने को goodwill का वैल्यूएशन लेना है, एवरेज लेना है। तो यहाँ का प्रॉफिट आ गया पचास हज़ार, यहाँ का आ गया एट्टी थाउजेंड, यहाँ आ गए पचास हज़ार, टेन थाउजेंड लॉस, यहाँ पे आ गया चालीस हज़ार रुपये का प्रो-, पचास हज़ार रुपये का प्रॉफिट, और यहाँ पे आ गया वन लाख नाइन्टी थाउजेंड। इनका टोटल कर लेंगे एवरेज के लिए। टोटल करें कितना आएगा, उन्नीस पाँच चौबीस, चौबीस से तेईस आठ इकतीस पाँच छत्तीस, उन्नीस पाँच चौबीस तेईस, लॉस है ना, यहाँ भी प्रॉफिट हो गया, ठीक है। उन्नीस पाँच चौबीस तेईस आठ इकतीस पाँच छत्तीस डिवाइडेड बाई एक दो तीन चार पाँच डिवाइडेड बाई फाइव, ये हो गया सेवेंटी टू थाउजेंड। ये हो गया आपका पास एवरेज प्रॉफिट। अब कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट, तो इसकी capitalise value, capitalise of average, average profit कितना होगा, seventy two thousand into normal rate of return, the normal rate of return is 12% into hundred upon twelve, तो ये आ गया आपके पास में बारह छः के बहत्तर, सिक्स लाख। ये आ गया capitalise value of average profit, capitalised value of, capitalise value of average profit आ गया छः लाख रुपए। एक्चुअल कैपिटल, एक्चुअल कैपिटल कितनी आएगी इसकी, कितनी बताई है इसने, इसने बताया asset seven lakh and external liabilities two twenty. Assets है seven lakh, assets minus outside liabilities, asset seven lakh बता रहा है ये, और टू ट्वेंटी इसमें से बता रहा है आउटसाइड लाइबिलिटीज, तो कितनी हो गई है फोर लाख एट्टी थाउजेंड। goodwill क्या होगी, goodwill होगी capitalise average profit six lakh minus four lakh eighty thousand, capitalise value of average profit minus actual capital, तो goodwill आ गई आपके पास में वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। ये फर्म की goodwill है। ये एडमिशन दे रहे हैं, किसको दे रहे हैं अपन admission, C one fourth share in the profit, one fourth के लिए अपन दे रहे हैं उसको, तो वन फोर्थ इसका कैलकुलेट करेंगे। C's share one lakh twenty thousand into one upon four, thirty thousand, ये थर्टी थाउजेंड आ गया सी का शेयर इन goodwill. अब आगे अपने को क्या कह रहा है देखो, C as a new partner for one fourth share, C acquire one fifth of his share from A, C acquire one fifth. अब सी जो आ रहा है, सी का एडमिशन दे रहे हैं अपन वन अपॉन फोर्थ शेयर के लिए। ये किससे ले रहा है, दो partner हैं ए और बी, पुराने जो partner हैं वो है ए बी, इनका profit sharing दिया, क्या दिया है इसने, थ्री इज टू टू, सी का admission हो रहा है आपके पास वन फोर्थ शेयर के लिए, ये ए से और बी से लेगा। क्या कह रहे हैं इसमें ये? C acquire one fifth of his share from A, one fifth of his share from A, A से ले रहा है ये वन फिफ्थ। अब बी से क्या लेगा? कुछ भी नहीं कहा, इसका मतलब बचा हुआ पार्ट जो है वो बी से लेगा। ए सी का जितना प्रॉफिट शेयर है वन फोर्थ शेयर, उसका वन फिफ्थ तो ले रहा ए से। बी के लिए साइलेंट है, इसका मतलब बचा हुआ जो शेयर है वो बी से लेगा। तो बचा हुआ शेयर कितना होगा? One minus one upon fifth equals to four upon five of his share. B का जितना शेयर है उसका four upon five, four upon five जो है वो बी से लेगा। वापस समझे क्या कह रहा है क्वेश्चन में, ये देखो, C acquire one fifth of his share from A. C को जो शेयर मिल रहा है उसका वन फिफ्थ, इसको जो मिल रहा है उसका वन फिफ्थ ए से लेगा। इसका मतलब बाकी जो बचेगा, बाकी कितना बचेगा? One, one minus one upon five, तो फोर अपॉन फाइव बचेगा। तो वो बी से लेगा अपने को, तो four upon five of his share from B. या तो ये कर सकते हैं या फिर ए के डायरेक्ट वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं, वो इसमें से लेस कर देंगे तो बी का sacrifice वैल्यू आ जाएगी। तो अब पहले आप ए का sacrifice कैलकुलेट करते हैं, कितना आएगा? One upon four into one upon five equals to one upon twenty. ठीक है, ए का sacrifice वैल्यू हो गई है, ये हो गई sacrifice वैल्यू। अब बी का sacrifice क्या होगा? या तो अपन इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं वापस, one upon four, one upon four into four upon five, इसकी हो जाएगी फोर अपॉन ट्वेंटी। ये इसके sacrifice वैल्यू हो गई, ये बी की हो गई, ये ए की हो गई। या अपन इसको इस तरह से भी कर सकते हैं कैलकुलेट कि one upon four minus one upon twenty, LCM लेंगे, ट्वेंटी आएंगे, five minus one four upon twenty, ये आ सकता है। तो किसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं अपन, इस तरह से कर सकते हैं, या one upon four minus one upon twenty, एक जितना sacrifice कर दिया वो इसमें से लेस कर देंगे तो बी का sacrifice वैल्यू आ जाएगी। तो इस तरह से अपन कैलकुलेट करते हैं। तो अब sacrifice ratio क्या आएगा इनका, A is to B, A का आया वन अपॉन ट्वेंटी और बी का आया फोर अपॉन ट्वेंटी, तो इनका हो गया वन इज टू फोर। ये sacrifice ratio हो गया इनका, sacrifice ratio आ गया आपके पास में, sacrifice वैल्यू आ गई। अब अपन इनकी goodwill की वैल्यूएशन आ गई, कैश कितना ला रहा है, कैपिटल का पैसा A B C are the partner goodwill सिर्फ goodwill का एडजस्टमेंट है। तो क्या करें, you are required to calculate the C share of the goodwill, pass the necessary journal entries. अच्छा, goodwill के पैसे ला रहा है क्या? C brings one lakh twenty five thousand for his capital but unable to bring a share of goodwill in cash. Goodwill के पैसे कैश नहीं रहा है, कैपिटल ला रहा है वो, ठीक है। तो कैपिटल आ रहा है वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, इसकी एंट्री करेंगे अपन, bank account D R to C capital one lakh twenty five thousand. ये अब goodwill के पैसे कैश नहीं ला रहा है तो इसमें अपन उसके करंट अकाउंट को डेबिट करेंगे, सी इज करंट अकाउंट, तो C current account debit thirty thousand to A capital to B capital, तीस हज़ार रुपये। रेशियो क्या आएगा, four is one is to four, चार एक पाँच छः पंजे तीस, तो छः हज़ार रुपये इसके आएंगे और छः चौका चौबीस हज़ार रुपये इसके आएंगे। ये दोनों काम हो गए आपके पास में। Calculate the new profit sharing ratio. अब नया profit sharing ratio calculate करना पड़ेगा अपने को। तो नया रेशियो के लिए क्या करेंगे, इनका जो पुराना रेशियो है उसमें से इनकी sacrifice वैल्यू लेस कर देंगे तो नया रेशियो आ जाएगा। न्यू ratio ए, पुराना रेशियो है three point five minus sacrifice, sacrifice value है वन अपॉइंट ट्वेंटी, एलसीएम ट्वेंटी आ गए, पाँच चार चार तीन बारह, बारह माइनस एक, इलेवन अपॉन ट्वेंटी। बी का आया आपके पास में पुराना two upon five minus sacrifice का four upon twenty, L C M twenty, चार चार दूनी आठ माइनस चार, फोर अपॉन ट्वेंटी, और सी का आया one upon four into five, five upon twenty, ग्यारह चार पंद्रह पाँच बीस या तो नया रेशियो आ गया इनका ए बी सी इलेवन फोर और फाइव, इनका नया रेशियो आ गया इलेवन फोर एंड फाइव। देखिए इसमें जो ध्यान रखने की बात थी वो यही थी कि एक तो goodwill का कैलकुलेशन था, दूसरा था आपने इसने कहा कि सी जो है उस वन फोर्थ शेयर के लिए एडमिट कर रहे हैं, वो ए से one fifth of his share ले रहा है और बाकी साइलेंट हो जाता है। तो इसका इम्प्लाइडली मतलब होता है कि बचा हुआ प्रॉफिट जो लेगा वो बी से लेगा। अब बचा हुआ प्रॉफिट शेयर जो है वो कैलकुलेट करने के लिए एक तो ये तरीका हो गया कि one minus one upon five, तो four upon five of his share, तो सी का जितना शेयर है उसका फोर अपॉन फाइव जो लेगा वो बी से लेगा। एक तो इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं जिसमें one upon four into four upon five, four point twenty आ जाएगा। दूसरा तरीका ये होता है कि one, one upon five of his share है तो इसके मल्टीप्लाई किया अपन ने, तो इसके sacrifice वैल्यू आ गई वन अपॉन ट्वेंटी। तो वन अपॉन फोर में से वन अपॉन ट्वेंटी लेस कर देंगे, one upon four minus one upon twenty, तो ये आएगा फोर अपॉन ट्वेंटी। अब ये जो बचा हुआ शेयर है फोर अपॉन ट्वेंटी, ये बी का sacrifice हो जाएगा, ये बी से लेगा। तो ए का sacrifice वन अपॉन ट्वेंटी और बी का sacrifice हो गया फोर अपॉन ट्वेंटी।
दोनों में से कोई भी मेथड यूज कर सकते हैं अपन। तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो हो गया one upon twenty is to four upon twenty, one is to four, तो sacrifice ratio आ गया। अब इसके बेसिस के अपन ने अपन जनरल एंट्री कर दी। यहाँ पे ये कैश नहीं ला रहा है इसलिए अपन ने इसके करंट अकाउंट को डेबिट किया। ध्यान रखें आने वाले partner के करंट अकाउंट को ही डेबिट करता है अगर goodwill के पैसे नहीं लाता। She is to bring one lakh twenty five thousand and enable to bring a share of the goodwill in cash. Current account को ही डेबिट करते हैं अपन उसमें, उससे कैपिटल अकाउंट को या अदरवाइज किसी दूसरे अकाउंट को डेबिट नहीं करते हैं। और फिर अपने नए रेशियो कैलकुलेट कर दिया। नए रेशियो कैलकुलेट करने के लिए ओल्ड माइनस sacrifice क्या किया अपन ने, new ratio equals to old minus sacrifice value, value को लेस कर दिया तो इसका रेशियो आ गया इलेवन पॉइंट ट्वेंटी, बी का आया फोर पॉइंट ट्वेंटी और सी का आया फाइव पॉइंट ट्वेंटी। तो नया रेशियो हो गया इलेवन फोर और फाइव। इस तरह से अपन ने इसमें से दो डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस किए। आशा करता हूँ आपको ये समझ में आए होंगे। आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल सके। Thank you.